नमस्कार, मैं दिनेश, आपका देभूमी मिरर के इस रेडियो प्रसारण में स्वागत करता हूँ देश में बढ़ते जल संकट को देखते हुए हिमाचल प्रदेश सरकार ने बारिश के पानी के संरक्षन करने का फैसला किया है प्रदेश सरकार हर घर में बारिश के पानी को एकत्र करेगी ताकि किसान इस पानी से अपनी फस्तलों की सिंचाई कर सके धवाला अगले पंदरा दिन रहेंगे चुप जुआला मुखी से बीजेपी विधाय क्रमेश धवाला का कहना है कि उन्हें पंदरा दिन चुप रहने को कहा गया है उन्हें ये हिदायत सीएम जैराम ठाकुर की ओर से मिली है कि पंदरा दिन कुछ नहीं बोलना है धवाला ने ये बात आज तपवन्तित विधानसवा परेशर में कही प्रदेश के कबायली जिले लाहल्ज पिती में सुमवार को भुकंप के जटके महसूस किये गए लोग घरों से बाहर तो निकले पर कहीं किसी तरह के नुकसान की सूचना नहीं है रोपे पर फोकस करेगी जैराम सरकार शिम्ला मनाली और धरमशाला में होगा काम हिमाचल सरकार प्रदेश में अब सटकों के बजाए रोपे निर्मान पर अधिक दियान दे रही है यह जानकारी सीम जैराम ठाकुर के अतरिक्त प्रदान सचेफ संजे कुंडू ने मंडी में आयوجत पत्रगार वारता के दोरान दी उन्होंने इस से पहले जिला के अधिकारियों के साथ सीम के ग्रहक्षित सिराज में जारी विकास कारियों की भी समीक्षा की तो यह थे आज के मुख्य समाचार कल फिर आप सभी से मुलाकात होगी दे भूमी प्रणाम